Hello everyone, welcome to tarot world. Tarot card के रहस्यमय दुनिया। फ्रेंड्स, Aries मेष का निकाल रही हूँ predictions. February month का love एंड career बोथ है और ये जनरल रीडिंग है, मैन वुमेन सब देख सकते हैं, पेरेंट्स अपने बच्चों के लिए भी देख सकते हैं। ठीक है, चलो देख चलिए देखते हैं क्या आ रहा है आपका career का। पहले मैं बताना चाहूँगी कि career में अब आप लोग जो मेहनत कर रहे थे वो आपका रंग लाने वाला है। अब आप डिसीज़न लेने वाले हो और आपका फलित होने वाला है, कर्मफल फलित होने वाला है। जो आप मेहनत कर रहे थे और जो डर रहे थे, अभी तक डर भी रहे थे बहुत कोई कि क्या होगा क्या नहीं, हो सकता है बहुत बच्चे एग्ज़ाम दे रहे होंगे और उनको रिज़ल्ट का इंतज़ार होगा स्टूडेंट्स के लिए। तो आप ये समझ लें कि डर को बाहर निकालें और जो अटके पड़े हैं, फंसे पड़े हैं, तो अब आपके लिए बहुत कुछ, बहुत कोई बहुत सपना देख रहे हो, सपना बहुत देख रहे हो कि क्या होगा क्या नहीं, हो सकता है आप, लेकिन ये समझ लेना वर्ल्ड का कार्ड आया है और वर्ल्ड का कार्ड ये शो कर रहा है कि आप एक स्टेप दूर हैं अपने। फ्रेंड्स, कभी भी हतोत्साह ना हो। अगर career का मैं बता रही हूँ स्पेशली, कभी हतोत्साह ना हो। के एफ सी के बारे में आपने सुना होगा, हो सकता है जो उनके ऑनर थे उनको वन थाउजेंड टाइम्स उनकी रेसिपी से जो है सेलेक्ट नहीं हुई थी फ्रेंड्स, ठीक है, लेकिन उन्होंने होप नहीं छोड़ा, उन्होंने बिल्कुल अपना मेहनत करते रहे और आफ्टर वन थाउजेंड टाइम्स के बाद उनकी रेसिपी सेलेक्ट हुई और आज के एफ सी हर जगह पूरे वर्ल्ड में फेमस है। ठीक है, इसलिए कभी, और जानते हो उनकी एज क्या थी जब वो सेलेक्ट हुआ उनका 52 इयर्स। आप ये सोच सकते हो 52 इयर्स तक उन्होंने हो, होप नहीं छोड़ा और मेहनत करते रहे। उन्हें एक होप था कि मुझे मेरा, मुझे करना है और मेरा होगा। ठीक है, इसलिए मैं हमेशा कहती हूँ पॉजिटिव रहें और लगन लगी है तो बिल्कुल होगी ही आपकी। और मेष राशि आपके अंदर तो ये, ये चीज़ बहुत बड़ा, God की तरफ से बहुत बड़ा चीज़ है आपके अंदर, भी ब्लड में है मे बी, कि आपके अंदर जो, जो चाह लिया और जो सपना देख लिया उसको पूरा जब तक नहीं करोगे आप तो चैन नहीं पड़ने वाला आपको। ऐसा कार्ड्स में आ रहा है। स्टूडेंट्स अगर देख रहे हो और मेष राशि के हैं, अगर बॉयज़ गर्ल्स बोथ के लिए मैं बोल रही हूँ, बिल्कुल आप मेहनती बहुत हो और जब तक आप मेहनत अकेले ही हर चीज़ को हैंडल करोगे, बिल्कुल हैंडल करोगे आप। ठीक है, ये कार्ड्स में आ रहा है और आप, आपका ब्लड में, जिन में है ऐसा, मुझे ऐसा लग रहा है कि आप बिल्कुल हो गए। डर रहे हो, डरे नहीं, परेशान ना हो। एग्जाम्पल के लिए मैंने दिया, बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल्स आपको मिलेंगे अपने लाइफ में। ठीक है, आप बिल्कुल आप उस कगार पे हो, वर्ल्ड का कार्ड आया है, बिल्कुल छाने वाले हो अपनी ज़िंदगी में। ठीक है, और थोड़ा सा आप सतर्क रहें अपने दोस्तों से। ठीक है, कहीं कुछ ऐसा है अभी थोड़ा सा अगर एग्ज़ाम की तैयारी करें, कुछ भी कर रहे हो तो आप थोड़ा सतर्क रहें। जो सपना देख रहे हो आप तो सपना को ज़रूर पूरा करें, अपने आपके सपने पूरे ज़रूर होंगे। ठीक है, ये तो career रीडिंग का था और अब love रीडिंग का बताने वाली हूँ कि love रीडिंग में आप बिल्कुल लवर्स का भी कार्ड आया है फ्रेंड्स। ठीक है, लवर्स का कार्ड आ गया है और बहुत के यानी ऐसा जहाँ भी फंसे पड़े थे, अटके पड़े थे और जो सपना देख रहे हो मे भी वो सपना पूरा होने वाला है। ठीक है, सिक्स ऑफ कप्स आया है, ठीक है। सिक्स ऑफ कप्स यानी हो सकता है अपने पुराने दोस्तों से भी मिले आप, हो सकता है उसमें से कहीं कुछ ऐसा निकल के आ जाए। और हार्डली सिक्स मंथ्स आपको और लगेंगे अगर आप कहीं कुछ ऐसा देख रहे हो। और बिल्कुल दो दो बहुत डर रहे हो, डरे नहीं, बिल्कुल स्ट्रांग होके स्ट्रेंथ में आके खड़े रहें बिल्कुल, ठीक है। आपकी लाइफ में इंजॉयमेंट है, बहुत इंजॉयमेंट है आपके लाइफ में। थ्री ऑफ कप्स ये बता रहा है कि आपके पार्टनर जो है डिसीजन ले रहे हैं और थ्री ऑफ कप्स इंजॉयमेंट आ रहा है। फोर ऑफ वैंड्स मैरिज का, या हो सकता है आपका इंगेजमेंट फिक्स होने वाला है फेब में, ऐसा कुछ दिख रहा है, ठीक है, बिल्कुल आ रहा है। angel की तरफ से भी आ गया है जो वेट कर रहे थे आप, और जो भी आप सोच रहे थे जैसा भी, बिल्कुल येस का कार्ड आया, स्पेशली येस आ गया, येस आया उनके तरफ से, तो अब आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है मेष राशि, ठीक है। और मेजर कार्ड में आ गया है कि मैजिशियन है। मैं, मैंने कहा कि आपके अंदर ये टैलेंट है, टैलेंट है कि आप हर चीज़ को कर सकते हो, चाहे वो career लाइफ का हो, love लाइफ का। अब बहुत हो गया, बस अब ये सब सोच रहे हो कि अब बहुत हो गया, अब मुझे ये स्टेप लेना है और आपने डिसीज़न ले लिया है, तो अब आपकी love life and career life both बहुत अच्छी होगी, ठीक है। और God की तरफ से भी कार्ड आ रहा है, God की तरफ से भी आ रहा है, खुशियों भरा ज़िंदगी आ रहा है आपके। और सबसे उससे भी बड़ी बात है, ऑनेस्ट बहुत हो आप लोग, इसलिए आपके तर, यानी कि ऊपर God की तरफ से ब्लेसिंग्स आ रहे हैं, you are blessed with God, ठीक है, ऐसे आ रहे हैं। हो सकता है बहुत कोई मैनिफेस्टेशंस कर रहे होगे या ऐसा God से बहुत प्रे कर रहे होगे, तो हो सकता है आपकी सुनवाई होने वाली है God की तरफ से, ऐसे कार्ड्स में आ रहा है बिल्कुल फ्रेंड्स, ठीक है। आप यानी सबसे खासियत है मैं इस राशि का, मैं बार बार कह रही हूँ, आपके अंदर ये गुण है कि अगर आपने जो जुनून आपके अंदर चढ़ गया वो जब तक कंप्लीट नहीं करोगे आपको चैन नहीं पड़ेगा। और ये आपके अंदर बहुत अच्छा गुण है, मैं कहती हूँ बहुत अच्छा चीज़ है ये। और मैरिज के लिए, आपके लिए मैरिज के लिए स्पेशली कार्ड्स आया है फोर ऑफ वैंड्स, तो हो सकता है अब आपकी लाइफ में जो भी हो सकता है बहुत परेशानी आ रही थी, परेशानियां तो हर लाइफ की चीज़ ये है ही कि परेशानी आएगी, क्योंकि ईसीजी के रिपोर्ट में आप देखोगे कि, कि अप डाउन अप डाउन, अगर लाइफ है तो अप डाउन होता ही है फ्रेंड्स, ठीक है। इसलिए आप परेशान ना हो, लाइफ में अगर दुख है तो खुश, खुशी भी मिलेगी। और क्योंकि और आपने सबसे बड़ी बात है टू ऑफ वैंड्स का आया डिसीज़न आपने ले लिया है और वो डिसीज़न आपका बहुत अच्छा होने वाला है, ठीक है। आप जो भी डिसीजन लो, क्योंकि angel की तरफ से येस आ गया है, अब आप घबराए नहीं, डर रहे हो बहुत, दो दो कार्ड आए हैं उनके, डर रहे हो, आपके पीठ पीछे हो सकता है कोई कुछ, यानी आप जो स्टेप ले रहे थे आपको कोई कह दे रहा नहीं ये सही नहीं है, वो नहीं सही है, फिर आप छोड़ देते हो। आप छोड़े नहीं, आप अपने मन की सुने, अपने अंतरात्मा की आवाज़ सुने, आपका डिसीज़न जो होगा वो बिल्कुल सही होगा, ठीक है। क्योंकि लवर्स का कार्ड आया है, सबसे बड़ी बात है, और उससे भी बड़ी बात है मैजिशियन का कार्ड आया है। आपके love लाइफ में मे भी आपके पार्टनर भी डिसीजन ले रहे हैं और आपकी तरफ आ रहा है, क्योंकि कप्स की एनर्जी बहुत है, आप बहुत ऑनेस्ट हो, दिल के बहुत बहुत ज़्यादा सुकून, यानी दिल में आपको शांति मिलने वाली है, ठीक है, बिल्कुल ऐसे कार्ड्स में आ रहा है। और उससे भी बड़ी बात है कि आपके लिए God की तरफ से ब्लेसिंग्स है, ब्लेसिंग्स आई हुई है तो कोई दिक्कत ही नहीं है। अब आपको सिर्फ डिसीज़न लेना है और डिसीज़न लेके, ठीक है, आप मेडिटेशन कर रहे थे, मुझे ये पता लग रहा है कार्ड्स देके कि आप बहुत कुछ, यानी सारा काम हो सकता है बहुत कोई बहुत कुछ कर चुके हो काम, अब आप वेट कर रहे हो और वे वेट जो आप कर रहे हो जिस चीज़ का, उसका answer यस है बस, ठीक है। क्योंकि angel की तरफ से भी आ गया है, बहुत सारे मेजर कार्ड्स आए हैं आपके लाइफ में, और फाइनेंशियली अगर कहीं कुछ प्रॉब्लम चल रही थी तो वो फाइनेंशियली प्रॉब्लम आपकी ख़त्म होने वाली है, ठीक है। और उससे भी बड़ी बात है टू टू ऑफ वैंड्स का यानी डिसीज़न जो अब आपका है वो बिल्कुल परफेक्ट डिसीज़न, ठीक है। और आप डिसीज़न लोगे, मे बी फैब में आप बहुत कुछ डिसीज़न लेने वाले हो, ऐसे कार्ड्स में आ रहे हैं, ठीक है। इनकेस फैब का यानी कि हो सकता है बहुत का मैरिज फिक्स्ड हो गया है, अगर आप कहीं कुछ कंफ्यूजन था तो कंफ्यूजन को दूर करें और अपने घर में बड़े बुज़ुर्ग अगर कहीं कुछ है तो उस, और थोड़ा सा जो हवाई के लिए हैं, अगर कोई यंगर्स हैं और हवाई के लिए बना रहे हैं तो हवाई के लिए ना बनाएं और रियलिटी में जिएं, क्योंकि दो दो कार्ड्स आए हैं उसके भी, इसलिए मैं जो सच्चाई है उसको सामना करें और आपके हित में ही आपका है, ठीक है फ्रेंड्स। पसंद आता है लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, ऑलवेज बी पॉजिटिव ताकि किसी और का भी भला हो। Thank you.